Hello everyone, welcome to my YouTube channel SHUBH SHUBH BOLO। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। Thank you so much ढेर सारा प्यार देने के लिए। और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट्स में मुझे बोलते हैं कि मेरा रीडिंग जो है वो मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल सभी के साथ रेजोनेट कर रहा है। मुझे और भी अच्छा लगेगा अगर इसी तरह से आप सब हमेशा मेरे साथ बने रहें, मुझे इतना ही प्यार दे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे और आगे लेके जाए। सो, आज जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो है लेट नाइट डीपर लेवल पे, एकदम डीप लेवल पे उनका थॉट्स, उनका इमोशंस एंड उनका फीलिंग्स, लव फीलिंग्स, ओके, उस बारे में हम आज रीडिंग करेंगे जो कि लेट नाइट को होगा। और, अ, साथ ही साथ में रीडिंग के बारे में तो हम बात करेंगे ही, बट उसके पहले हमेशा की तरह कोई ना कोई सवाल मैं आप लोगों से पूछता ही रहता हूं मेरे वीडियोस में। तो आज का जो सवाल है वो आज के टॉपिक से काफी ज्यादा रिलेटेड, अ, सवाल है। तो आज आप कमेंट्स में मुझे ये बताइएगा कि आपके पार्टनर को यूजुअली रात को या लेट नाइट को क्या करना सबसे ज्यादा पसंद है। ओके, आंसर्स फनी भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो आप बोलो, ठीक है। तो आपके पार्टनर को लेट नाइट या फिर रात को क्या करना सबसे ज्यादा पसंद है? ओके, मूवीज देखना पसंद है या फिर बुक्स पढ़ना पसंद है या कुछ वीडियोस देखना पसंद है या फिर कुछ और, वो आज आप कमेंट्स में मुझे जरूर बताइएगा। तो हम डायरेक्टली अभी रीडिंग पे चले जाते हैं। Why late night readings are so important? Because, uh, जब रात होता है लेट नाइट को खास करके, तब वो काफी हद तक पूरे दिन का इधर उधर बहुत सारे चीजों में इंसान बिजी रहता है, बट रात को जब वो घर पे आते हैं या फिर सोने के, सोने का टाइम होता है या फिर अलोन टाइम होता है, तब सबसे ज्यादा कोई इंसान अपने रिश्ते के बारे में, प्यार के बारे में, पार्टनर्स के बारे में सोचते हैं। आप सभी को पता है, कोई भी पूरे दिन, अ, ऑफिस या काम करने के बाद आके रात को ही हम लोग ज्यादा कॉल करते हैं, टेक्स्ट करते हैं। नॉर्मली ये बहुत नॉर्मल है क्योंकि that is the free time that we get. तो उस वक्त लेट नाइट का अगर हम लोग रीडिंग निकालते हैं तो सबसे फ्रेश, लाइव, ताजा, करारा उनका जो थॉट्स है, इमोशंस है, फीलिंग्स है, वो सबसे बेहतर तरीके से हमको देखने को मिल सकता है। इसीलिए लेट नाइट रीडिंग्स, अ, मैं लाता हूं और इससे बहुत ह-, काफी हद तक हमको एक, अ, आइडिया होता है कि क्या चल रहा है डीपर लेवल पे। ओके, क्योंकि ये बहुत डीपर लेवल पे जाता है ये रीडिंग, और उस टाइम पे वो काफी बहुत सोचते हैं, बाकी चीजें दिमाग में नहीं रहता। हो सकता है कि रिलेशनशिप के बारे में काफी ज्यादा वो सोचते हैं।
तो देखते हैं क्या है। ओके, ये एक जनरल रीडिंग होगा, हो सकता है आप सभी के साथ ये रीडिंग रेजोनेट करे, हो सकता है कुछ प्रतिशत या कुछ पोर्शन ऑफ द रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे। Take it how it resonates and leave the rest behind. अगर रेजोनेट, uh, जितना करता है 30%, 40%, 50% जितना करता है that is fine, नहीं करता है that is also fine. मेरे चैनल पे बहुत सारे लेट नाइट रीडिंग्स है, आप चेक कर सकते हो, या फिर अपकमिंग जो आएगा वो आप चेक कर सकते हैं। हो सकता है वो एनर्जी आपके साथ रेजोनेट करे, मतलब आपके पार्टनर के साथ, बट आपको समझ में आए कि हाँ ऐसा हो सकता है। ओके, एंड, uh, यहाँ पे रोल्स रिवर्स नहीं होगा, बट आपके पार्टनर मेल फीमेल कुछ भी हो सकता है जेंडर वाइज। ओके, नाउ सबसे पहले हम चेक करेंगे कि रात को लेट नाइट को आपके पार्टनर का जनरल एनर्जी क्या रहता है। ओके, सो जब मैं कार्ड शफल करूंगा आज, तो शफलिंग के साथ खुद को कनेक्ट कीजिएगा और अपने पार्टनर को इमेजिन कीजिएगा, क्योंकि आज सिर्फ और सिर्फ उन्हीं का एनर्जीज हम चेक करेंगे। तो let's see what is their deeper energy रात को, लेट नाइट को डीपर क्या एनर्जी रहता है, लेट नाइट डीपर लेवल का energy. Let's see. Okay, okay, hmm, so इनका जो डीपर लेवल का जो एनर्जी रहता है रात को, लेट नाइट को, वो है the emperor card, the queen of wands, six of swords and bottom of the deck is the world card. Something ended, okay, because of their ego. Okay, ये जो रिश्ता है, ये जो रिलेशनशिप है, आप लोगों का कोलैबोरेशन है, आपका जो रिलेशनशिप है वो एक तरह से खत्म हो गया है, जो कि हमको डीपर लेवल पे जाके उनके दिल के अंदर से दिख रहा है कि अल्टीमेटली ये रिश्ता एक तरह से आप दोनों ने सोच लिया अब इस रिश्ते के अंदर कुछ नहीं है, ये रिश्ता खत्म है। ओके, ये इंसान को भी ऐसा लगता है, आप लोगों को भी शायद ऐसा लगता होगा, बट because हम इनका एनर्जी ही चेक कर रहे हैं तो मैं इनके हिसाब से ही आज बोलूंगा। तो एक तरह से इस इंसान के लिए आपके साथ जो रिश्ता था वो खत्म हो गया है। राइट now they, uh, रात को खास करके लेट नाइट को उनका एनर्जी होता है वो बहुत बहुत ज्यादा, uh, क्या बोलूं मैं, बहुत ही ज्यादा, uh, ऑफ फील करते हैं खुद को, यानी कि, uh, बहुत इमोशनलेस उनको फील होता है। उनका कंटिन्यूअसली मन होता है कि मैं सब कुछ छोड़ के आगे बढ़ूं, ओके, मैं अपना लेवल अप करूं, अपने पावर में रहूं, किसी के सामने मैं ना झुकूं, किसी को मैं सॉरी ना बोलूं, किसी को मैं अपना जो रियल इमोशन है या रियल दिल में जो है वो ना दिखाऊं, सभी को सिर्फ और सिर्फ मैं अपना जो रौद्र रूप है, जो करारा रूप है, जो एक तरह से, अ, स्ट्रॉन्ग रूप है, मैं सिर्फ वही दिखाऊं, चाहे आप लोगों को, चाहे किसी और को, चाहे फैमिली मेंबर्स को, किसी को भी। उनका ला-, लेट नाइट को भी सेम उसी तरह का ही खड़ूस किस्म का एनर्जी रहता है। मैं डायरेक्ट खड़ूस वर्ड ही बोलूंगा क्योंकि और कोई वर्ड इतना प्रॉपर तरीके से इस एनर्जी को जस्टिफाई नहीं कर सकता। सो, वो खड़ूस होके, इमोशनलेस होके, गुस्से में, आ, <clears throat> मतलब वो ऐसा रहना चाहता है कि बहुत रूड, ओके, बहुत ही रूड किस्म का एक एनर्जी लेट नाइट को उनका रहता है। ओके, हो सकता है इसी एनर्जी की वजह से उनको उनके घर पे झगड़ा होता है या बाकी लोगों के साथ भी अनबन चलता रहता है, because आपके साथ तो ये रिश्ता उनके लिए एकदम खत्म है। और उसी रूड माइंडसेट से, उसी गुस्से वाले माइंडसेट से बार-बार उनके मन में ये रिपीट चलता है कि रिलेशनशिप खत्म हो गया है, बात खत्म है, मुझे आगे बढ़ते रहना होगा। बट कहानी में एक ट्विस्ट है, आगे तो वो बढ़ रहे हैं, बट <clears throat> पास्ट मेमोरीज, पास्ट इंसान, यानी कि आप लोगों का जो मेमोरी है वो उन्होंने छोड़ा नहीं है। They are moving towards calmer water, at least trying, because बहुत बहुत ज्यादा गुस्सा और बहुत एरोगेंस, बहुत एटीट्यूड, रूडनेस, बहुत ही ज्यादा, अ, टेम्पर इश्यूज, इस तरह का चीजें हो सकता है। बट इन सब चीजों से उनको थोड़ा सा शांति, अ, लेने के लिए they feel like के हाँ ठीक है, मुझे आगे बढ़ने, बढ़ना होगा, मुझे पीछे मुड़ के नहीं देखना है और बाहर में जाए सब, बाहर में जाए दुनिया, मुझे सिर्फ आगे बढ़ना है। बट स्टिल उसके अंदर भी आप लोगों का मेमोरीज या आप लोग शामिल हो, नेगेटिव वे में ही सही, गुस्से में ही सही, इग्नोर वाले वे में ही सही, आपको याद जरूर करते हैं। That is there, जो कि मुझे यहां दिख रहा है। ओके, एक तरह से एक और चीज मैं बोलना चाहूंगा फिनिश करने से पहले, ये energy in some situations this person feels like कि आपके अंदर भी बहुत ज्यादा एरोगेंस एंड एटीट्यूड है, आप लोग भी तो आके इनको सॉरी बोल सकते हो, बट ऐसा आप लोग बोल नहीं रहे हैं। इस चीज के लिए ये बहुत गुस्से है, गुस्सा है। मतलब जैसे आप लोग फील कर रहे हो ना कि मेरे पार्टनर आके मेरे से बात नहीं कर रहा है, उसके अंदर एरोगेंस है, उसका एटीट्यूड प्रॉब्लम है, वो गुस्से वाला है, वो रूड है, वो <clears throat> इमोशनलेस है, सिमिलर एनर्जी ये इंसान भी लेट नाइट को फील करता है कि आप लोग ऐसे हैं, आप लोग रूड है, आप इमोशनलेस है, आपको उनके फीलिंग का कोई कदर नहीं है, आप, आप, अ, आप ज्यादा ही, अ, गुस्सा दिखा रहे हो, ज्यादा ही एरोगेंस दिखा रहे हो, ज्यादा ही एटीट्यूड दिखा रहे हो और अपनी जिंदगी में आगे बढ़ रहे हो, जो कि इस इंसान को समझ भी नहीं आ रहा है, ना ही इस इंसान को पसंद आ रहा है। Okay, so take it how it resonates. मैंने दोनों तरह का ही जो भी आउटकम था मैंने बोला एनर्जी का। Okay, now let's see what is their late night deep thoughts.
Let's see what is their late night deep thoughts. What is their late night deep thoughts? <clears throat> Okay. Oh, okay. So, uh, इनका late night का deep thoughts जो हो, है वो है Knight of Wands, but bottom of the deck is the Moon card. So ultimately they are like, मैंने थोड़ी देर पहले क्या बोला आपको कि ये चाहते हैं कि आप उनके तरफ क्यों प्रपोजल लेके नहीं आ रहे, ऐसा क्या है जो कि आपको रोक रहा है, ऐसा क्या है जो कि, अ, जिससे कि आप इतना डर रहे हो। आप भी तो उनके तरफ भाग के आ सकते हैं ना, आप भी तो उनके तरफ आके कम्युनिकेट कर सकते हैं, प्रपोजल दे सकते हैं, एक, अ, एक तरह से उनके साथ फ्लर्ट कर सकते हैं, आके बातचीत कर सकते हैं, बट आप क्यों कर नहीं रहे हो ऐसा? Okay, so their thought is like what is stopping you from coming towards me? ऐसा क्या है जो कि आपको रोक रहा है इतना, क्यों आप कुछ एक्शन नहीं ले रहे हो, क्यों सब कुछ रुका हुआ है आपकी तरफ से? इन सम सिचुएशन, अभी सेम चीज घूम जाएगा, in some situations their thought is like के ओके मुझे जाके शायद, अ, बात करना चाहिए, मुझे चीजों को सॉर्ट आउट करना चाहिए, मुझे एक तरह से पैशनेट बिगिनिंग करना चाहिए, मुझे एटलीस्ट एक कैजुअल लेवल पे चीजों को शुरू करना चाहिए, बट अगर मुझे रिजेक्ट कर दिया तो, अगर मुझसे बात ढंग से नहीं किया तो, because they have ego, they have arrogance, उनका एटीट्यूड प्रॉब्लम है, तो they are like के नेगेटिविटी माइंड के अंदर कि अगर मेरे से गलत तरीके से बात किया तो, अगर फिर से पुरानी चीजों को उछाला तो, अगर फिर से तू तू मैं मैं हुआ तो मैं क्यों आऊँ। Okay, so very very like, uh, बहुत ही अनलकी किस्म का, बहुत ही नेगेटिव किस्म का, बहुत ही स्केर्ड किस्म का एक एनर्जी है कि मैं क्यों आऊँ, आके क्या फायदा होगा, और अगर मैं जा-, आता भी हूं तो, अ, क्या मेरे को एक्सेप्ट करेंगे या नहीं। So it's very hidden and very not clear, not clear. Okay, so they are not clear के, अ, क्या करना चाहिए, they are not clear कि आप लोग क्यों नहीं कर रहे हो, and also they are not clear के वो खुद क्यों नहीं कर पा रहे हैं। Okay, so let me clarify this <clears throat> Knight of Wands and थोड़ा सा डीपर जाते हैं और ज्यादा तो समझ में आएगा। Let's see why this Knight of Wands is here. Why, why, and why? Let's see why this Knight of Wands is here. We got one card, second card, Obviously, as expected. And okay, so, uh, Knight of Wands been clarified by Seven of Cups, Eight of Cups and Five of Wands. झमेला, कंफ्यूजन, ड्रामा, मारपीट, कंफ्लिक्ट किस्म का एनर्जी मेंटली, ओके, मेंटली इतना कुछ, एंड they are like के पता नहीं आप हैं भी या नहीं, आप तो छोड़ के चले गए रिश्ता, मैंने भी रिश्ता छोड़ के चला गया, सब एक दूसरे का रास्ता नाप लिया, अब क्या होगा। Okay, so they are like के अब कोई फायदा नहीं है। So basically knight of wands का एक और भी मुझे यहाँ पे चीज दिख रहा है, शायद वो अभी काफी सारे लोगों के साथ कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं या फिर डेट करने की कोशिश कर रहे हैं, या फिर, अ, हो सकता है फैमिली में बहुत सारे लोग हैं या अलग-अलग चीजों के अंदर खुद को डालने की कोशिश कर रहे हैं ताकि जो भी उनका, अ, जो फेलियर है ना ये इस रिश्ते का, आप दोनों के रिश्ते का जो फे-, अ, जो फेलियर है या जो रिश्ता टूटा है, इस चीज की भरपाई वो एक तरह से कर सके, ओके, आगे बढ़ के। But very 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 confused, very confused and they are like के इतना झमेला, इतना ड्रामा, इतना मारपीट, अब अच्छा नहीं लग रहा है। अब इसके बाद इतना कुछ हो जाने के बाद मुझे नहीं लगता कि अगर मैं प्रपोजल, अ, दूँ या मैं प्रपोजल लेके आऊँ तो अल्टीमेटली कुछ एक्सेप्ट कोई करेगा या कुछ फायदा होगा। इतना मारपीट के बाद कुछ फायदा होगा नहीं। उन्होंने भी शायद अपना, अ, करियर या अपना पाथ चुन लिया है। Very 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 confused, very very confused and that is the reason वहां पे मून कार्ड आया था bottom of the deck. Though they want के आपके साथ एक कैजुअल, एटलीस्ट एक कैजुअल रिलेशनशिप रहे या बातचीत हो या इस तरह का कुछ कम्युनिकेशन हो, बट they are like क्या फायदा। स्टिल सी यहाँ पे मून यहाँ पे भी दिख रहा है, सो मून का एनर्जी यहाँ पे भी है। Very negative, very negative mindset. Okay, in some situations they feel like के, अ, इस झगड़े का कारण आप हैं, इस कंफ्यूजन का कारण आप हैं, आप उनके जिंदगी से चले गए हैं और इस वजह से <clears throat> वो भी इस चीज से बाहर नहीं आ पा रहे हैं। ओके, तो एक तरह से आपको भी ब्लेम करने के बारे में, ब्लेम करने के बारे में वो सोचते हैं, मतलब ऐसा थॉट्स आता है उनका कि आप लोग दोषी हैं। ओके, बाप रे, बहुत ही, बहुत बहुत हैवी रीडिंग है आज का, काफी हैवी है ये। इंसान का नेचर और इसका ये, अ, ऑरा बहुत हैवी है। Let's see what is their, uh, <clears throat> late night emotions. Let's see.
What is their late night love emotion? Check करते हैं। Let's see what is their late night love emotion. Do they feel love towards you? रात को क्या रात को वो काफी ज्यादा प्यार फील करते हैं? प्यार वाला इमोशंस क्या रहता है उनका लेट नाइट को? Oh my God. The World card, Five of Pentacles and the Temperance card. सब खत्म हो गया है। They don't trust you, they don't trust anyone, they feel like के हर किसी ने मेरे को धोखा दिया है, ये दुनिया ही, ये दुनिया, ये दुनिया पित्तल दी एंड एक बेबी डॉल सोने दी था या थी, वो भी खत्म हो गया। सो ये दुनिया, ये दुनिया पित्तल दी अल्टीमेटली। सो या मुझे वही गाना याद आया, I don't know why, वही लाइन याद आई, ये दुनिया, ये दुनिया पित्तल दी। <clears throat> एनीवेज, सो बेसिकली उनके लिए ये रिश्ता खत्म हो गया है। So emotionally they are like के I don't trust anyone, हर किसी ने मुझे, हर कोई मुझे छोड़ के चला जाता है या चली जाती है। <clears throat> आपने भी वैसा किया, आप भी उनको छोड़ के चले गए। They feel left out, they feel emotionless and they are very very patient right now कि जो भी होगा आगे देखा जाएगा। मेरी जिंदगी में अगर कुछ बैलेंस आएगा या हम दोनों के बीच में अगर रिकॉन्सिलिएशन होगा, होगा इन फ्यूचर कभी। टेम्परेंस बहुत स्लो है एनर्जी, लाइक इन फ्यूचर कभी हम हो सकता है मिले, कभी फिर से हम दोनों के बीच में पेज ऑफ वॉन्ड्स, छोटा मोटा दोस्ती या हाई हेलो या इस तरह का कुछ हो इन फ्यूचर। <clears throat> ओके, बट फिलहाल के लिए तो रिश्ता खत्म है। सो इमोशंस उतना कुछ, I am really sorry guys, but sugar coat मैं कोशिश करता हूँ कि थोड़ा मजाक उसमें डालने का, क्योंकि रीडिंग काफ़ी हेवी हो जाता है, बट अल्टीमेटली जो सच है वो सच है। They don't feel any emotions for this reading only. <clears throat> जिस, जिस दिन का जो रीडिंग होगा उस दिन का वही एनर्जी लीजिएगा। जितने लोगों के साथ वो एनर्जी रेजोनेट करता है या जिनका वो स्टोरी है सिर्फ उन्हीं के लिए रेजोनेट करेगा, बाकियों के लिए नहीं। बाकियों के लिए अगर नहीं करता है तो दैट्स फाइन, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। बट, uh, इन this case मैं जो देख रहा हूँ इस इंसान के दिल के अंदर, फीलिंग के अंदर, इमोशंस के अंदर भी कुछ नहीं है। They are like everything is done, I am a free bird right now और नोबडी लव्स मी। मेरे, <clears throat> मेरे को हक करके रहने वाला या मुझे, uh, प्यार से जकड़ के रहने वाले ऐसा कोई है नहीं। हर कोई मुझसे छूट के चला जाता है, हर कोई मेरे जिंदगी से दूर चला जाता है। I don't trust anyone, nobody trust me, nobody loves me.
So there is no feeling. अगर जिस इंसान से मैं प्यार करता हूं इन फ्यूचर अगर हम मिलते हैं, कुछ बातचीत होता है तो देखा जाएगा। That's all. Okay, this is the love emotion. Okay, अब द बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उसका मैं सीधा सीधा आंसर लूंगा। अ, वो ये है कि इस, ये इंसान क्या आपसे अभी भी प्यार करते हैं, हाँ या ना? Let's see for this reading. हाँ, अगेन I am telling, इस रीडिंग के बेसिस पे ये इंसान क्या अभी भी आपसे प्यार करते हैं या नहीं, हाँ या ना? सीधा सीधा देख लेते हैं। On a deeper level, let's see. No, the death card and the devil card. I'm really sorry guys, but it's a big no. Big no and बहुत ही गंदा वाला नो। अभी इस नेगेटिव, काफी नेगेटिव, मैंने बार बार मैं बोल रहा हूँ ना, हैवी रीडिंग बहुत हैवी है। इस इंसान का ऑरा, इसका एनर्जी अच्छा नहीं है। So, uh, right now they don't feel any love, और करेंटली उनके मन में आपके लिए कोई प्यार भी नहीं है। They don't love you, सीधा सीधा मैं बोल देता हूँ। ओके, इस रीडिंग के बेसिस पे फिलहाल के लिए। कभी अगर इन फ्यूचर उनका एनर्जी कुछ चेंज होता है तो रीडिंग तो चलता ही रहेगा, आपको समझ में आ जाएगा। अभी के लिए it's a no. Okay, and बहुत ही गंदा वाला नो, बहुत ही गंदा वाला नो। इन सम सिचुएशंस प्यार नहीं है, बट अगर आप ओके हैं, ये भी मैं बोल देता हूं, अगर आप रेडी हैं इनके साथ, अ, कैजुअल इंटीमेसी के लिए या उस तरह का रिलेशनशिप के लिए जो कि टाइम पास वाला होगा या फिर, अ, अ, वन नाइट स्टैंड किस्म का होगा, उस तरह का अगर, अ, रिलेशनशिप के लिए आप ओके हैं, then this person is okay for this. Okay, for only particularly for that kind of relation. अगर स्टेबल रिलेशन की बात करें, कमिटमेंट की बात करें, प्रॉपर प्यार की बात करें, दिल वाला प्यार, it's a big no. No. Okay, let's see कि ये जो इंसान है ये कौन से साइन के हो सकते हैं। Let's see क्या साइंस हो सकता है इनका। अभी तक का रीडिंग अगर रेजोनेट किया है तो आप ही का रीडिंग है, अगर नहीं किया है तो that's fine, no issues. Please इसको आ, अपने सिचुएशन पे हर रीडिंग को डालने की कोशिश मत कीजिएगा, हर एक का सिचुएशन अलग होता है। ओके, जितने लोगों के साथ रेजोनेट करेगा ये उन्हीं का रीडिंग है। ऑब्वियसली अगर उनके पार्टनर के उधर ऐसा चल रहा है तो इन आप लोगों को शायद पता भी नहीं होगा, बट हो सकता है कि आपके पार्टनर इस तरह का एक मेंटालिटी में अभी फिलहाल के लिए है। ओके, बाद में अगर कुछ चेंजेस आता है तो हम देखेंगे। एक कार्ड जंप करके आया, क्योंकि मेरा रीडिंग चलता ही रहता है, तो कुछ ना कुछ अगर एनर्जीज में चेंज आएगा इस इंसान का, पर्टिकुलरली इस रीडिंग वाले इंसान का, तो फिर होगा चेंज। ओके, अरे बाप रे, okay, heavy fire signs, only fire signs, बहुत नॉमिनल एयर साइंस, बाकी पूरा fire signs, Aries, Leo, Sagittarius and Gemini, Libra, Aquarius. Gemini, Libra, Aquarius बहुत कम, बहुत ही कम। फायर साइन मतलब यहाँ पे सिर्फ फायर साइंस है भर भर के, एरीज, लियो, सजिटेरियस। ओके, बाप रे। ओके, नाउ लेट्स सी कि, uh, universe की तरफ से इस सिचुएशन में आप लोगों के लिए स्पिरिचुअल मैसेज क्या है। Not guidance, guidance love reading में हम देते हैं या नो कॉन्टैक्ट में देते हैं। इस रीडिंग में because ये सिर्फ एनर्जी चेक इन है आपके पार्टनर का, LATE NIGHT DEEP THOUGHTS वाला एनर्जी, सो इस वजह से ओनली सिर्फ मैं आपको एक स्पिरिचुअल मैसेज दूँगा जो कि universe आपको बोलना चाहते हैं। ओके, लेट्स सी क्या मैसेज है। Let's see what is the spiritual message that universe wants to give you. We got the card. Okay, two cards. Wow. Okay. Third card. Yeah, it's a dead end relationship. I think you should move on. This is the guidance for you. Okay, अगर मैंने गाइडेंस मेरे मुंह से निकल गया तो यही गाइडेंस है। अ, और स्पिरिचुअल मैसेज मैंने बोला था, ये स्पिरिचुअल मैसेज भी है एक तरह से। It's done, it's a done relationship. Same card once again, double confirmation. And Four of Swords, bottom of the deck. The World card is a major arcana, so it's an end of an relationship, of a cycle. So I'm really sorry guys, मुझे नहीं, again I'm telling, मुझे नहीं पता कितने लोगों के साथ ये रीडिंग या उनके पार्टनर के साथ ये रीडिंग रेजोनेट करेगा, I have no idea. But जिनके भी साथ, अ, कर रहा है या कर सकता है, I am really sorry guys, but this is how it is and you know me very well कि मैं शुगर कोट करके कभी रीडिंग नहीं करता, ना तो ना, हाँ तो हाँ। ओके, यहाँ पे कुछ भी सब खत्म ही है एक तरह से, इसको पकड़ के चलिए। So it's better that you move on. Okay, अपने लाइफ में मूव ऑन कीजिए, अपने हीलिंग पे ध्यान दीजिए। ओके, एंड प्लीज एकदम इस चीज को समझ लीजिए कि अब इस रिलेशनशिप में कुछ नहीं होगा।
Okay, that's fine, that's fine. मानने में थोड़ा वक्त लग सकता है, मैं जितना इजीली इसको बोल रहा हूं उतना इजी नहीं होगा आप लोगों के लिए, बट, uh, दैट्स फाइन। अगर आपको वक्त लेना है, अगर आपको वक्त लेना है दैट इज फाइन, बट, uh, धीरे धीरे करके अपने आप को समझा लीजिए कि अब इसमें कुछ नहीं है, आपको जिंदगी में आगे बढ़ना है। बहुत ही अच्छे पार्टनर्स आपके लिए वेट कर रहे हैं। प्लीज उन, उस पार्टनर का एनर्जी, करंट एनर्जी जब हम रीडिंग करेंगे तब अब से नए पार्टनर का एनर्जी चेक करने के लिए देखिए, या फिर जो सिंगल्स का रीडिंग आएगा वो आप चेक कर सकते हो, अ, वो आपके लिए फायदेमंद होगा। बट इस रीडिंग के हिसाब से खत्म। Okay, so really sorry guys, but this is how it is. And जिनके साथ ये रीडिंग रेजोनेट करता है या उनके पार्टनर के साथ, सिर्फ उन्हीं के लिए ये रीडिंग है, क्योंकि बहुत नेगेटिव है और एकदम ना है, एकदम स्ट्रेट कट ना है। Okay, so yeah, so thank you so much for watching this video. I am really sorry कि पॉजिटिव आउटकम नहीं आया, ये मेरे हाथ में नहीं है, जो है जैसा है मैं वही बोलता हूँ। सो अगर फिर भी आप लोगों को मेरा रीडिंग पसंद आता है, मेरा ऑनेस्टी पसंद आता है, मेरे चैनल के साथ बने रहिएगा, मेरे साथ बने रहिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हम लोग कंटिन्यूअसली रीडिंग्स लेके आते हैं, आप देखते रहिए, गाइडेंस रहता है उसमें, और मेरे साथ जुड़िए जल्द से जल्द। कभी ना कभी हम लोग भी सिल्वर बटन, हर अब तो डेली मैं आप लोगों का कान, आ, मतलब आपका दिमाग खा जाऊंगा, मुझे सिल्वर बटन लाके दो, आप लोग मेरे साथ जुड़िए तो ही पॉसिबल है। तो थोड़ा थोड़ा करके सब्सक्राइब चलाते रहिएगा एंड मेरे साथ बने रहिएगा। और क्या सवाल मैंने किया है आपसे, आ, मैं भूल गया क्या सवाल है, वीडियो के स्टार्टिंग में वो सवाल है, प्लीज देखिएगा, वो आंसर जरूर मुझे दीजिएगा, मैं भूल गया हूं अभी। So thank you so much for watching this video, will see you in the next video. तब तक के लिए please take care of yourself.